अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel ES Academy। तो आज हम class 10 की english का चैप्टर नंबर 6 यानी कि पोएम स्टार्ट करेंगे, उसकी समरी स्टार्ट करेंगे, इसकी समरी को समझेंगे। इसमें जो भी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाली होंगी वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। यहाँ पे वर्ड्स जो हैं वो मैं अच्छे से डिस्क्राइब करूँगी आपके लिए ताकि आपकी बोर्ड एग्जाम की तैयारी हो जाए। तो भाई चैप्टर नंबर 6 का नाम है THE MAN WHO WINS। ये हमारे पास पोएम है, इसमें जो भी चीज़ें मेन पॉइंट्स आपको बताए गए हैं तो वो मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँगी। तो चलते हैं समरी पे। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैसेज बताया हुआ है पोएम का, ये वाला पॉइंट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने इसको अच्छे से समझना है और इसको याद भी करना है इन्हीं वर्डिंग में, क्योंकि हमारे पास एग्जाम में एग्जैक्टली यही क्वेश्चन आता है कि भाई इस पोएम का मैसेज क्या था या इस पोएम की समरी लिखें। तो हमने ये समरी सेंट्रल आइडिया अच्छे से याद करना है ताकि हमें चीज़ें समझ आएँ। अगर हम इन केस भूल भी जाएँ तो हमें जब सारी चीज़ें सारा कॉन्टेक्स्ट पता होगा कि इस पोएम में कहा क्या जा रहा था तो हम अपनी वर्डिंग में भी लिख सकते हैं। english में बहुत ज़्यादा बच्चों के मार्क्स इसीलिए कटते हैं कि वो क्वेश्चन को सही से समझ नहीं पाते हैं और उनकी जो वर्डिंग होती है वो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन नहीं होती है। इसी वजह से 5 आउट ऑफ 2 या 5 आउट ऑफ 3 आपके पास मार्क्स आते हैं सेंट्रल आइडिया के अंदर, जिसकी वजह से आपकी परसेंटेज पे भी अफेक्ट पड़ता है। तो आपने ये चीज़ें जहन में रखनी है कि जो चीज़ें मैं यहाँ पे आपको करवा रही हूँ आपने कोशिश करना है कि उन्हीं वर्डिंग्स में आप पेपर में भी लिख कर आएँ। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं इस पोएम की समरी, इस पोएम का message. The message of this poem, because of that basic fact that the success depend upon the will power of a person. तो सबसे पहला जो मेन पॉइंट है वो हमने इसको समझना है कि पोएम का मेन पॉइंट क्या है कि वो बोल रहा है सक्सेस किस चीज़ पे डिपेंड करती है। सक्सेस डिपेंड करती है हमारी will power of a person पे। इस तरह का चैप्टर हमने किंग ब्रूस में भी पढ़ा था कि जब तक हम अपनी बेस्ट देते रहेंगे, ट्राई करते रहेंगे और हार नहीं मानेंगे, अपने आप को डिस्करेज और डिसहार्टेड नहीं करेंगे और ट्राई करते रहेंगे, एफर्ट करते रहेंगे, तो हम आखिरकार अपनी जो गोल्स हैं, अपनी जो सक्सेस है वो हासिल कर लेंगे। तो इसी तरह से यहाँ पे भी यही बात बताई गई है, मैन हु विन का मतलब यही है कि वही शख्स जीतता है जो कि अपनी विल पावर से अपने आप को मोटिवेट रखता है कि नहीं मुझे ये बार बार काम करना है ताकि मुझे इसमें सक्सेस हासिल हो। इनिशियल फेलियर, जैसा कि पिछली पोएम में भी आपको यही बताया गया था कि आपकी जो इनिशियल फेलियर्स हैं, स्टार्टिंग में अगर आपको फेल होना पड़े, आप गिर जाएं, लेकिन उठें दोबारा से और वही काम दोबारा से उसी विल पावर से स्टार्ट करें ताकि आपको आखिर में सक्सेस हो। आगे बढ़ते हैं, एक पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया, ये बहुत ज़्यादा मेन पॉइंट है, आपने इसको हाईलाइट करके याद करना है। It is well expose in this poem, ये बात बहुत ज़्यादा इस पे फोकस किया गया है, इस पे जोर दिया गया है। किस बात पे फोकस किया गया है? Profound desire of a person makes him successful in the life, यानी कि जितनी ज़्यादा हम मेहनत करेंगे जितनी ज़्यादा एक सिर्फ ख्वाहिश करना हमारे लिए काफ़ी नहीं है कि हम किसी भी चीज़ की ख्वाहिश कर लें और उसके लिए एफर्ट ना करें। जैसा कि हम एग्ज़ाम्स के लिए अगर हम बात करें तो बहुत सारे बच्चों की ख्वाहिश होती है कि हमारी परसेंटेज अच्छी आए, हमारी बोर्ड में एग्जामिनेशन में पोजीशन आए, लेकिन हम उसके लिए एफर्ट क्या करते हैं। अगर बच्चों की पढ़ाई देखी जाए तो बच्चे पढ़ाई नहीं करते लेकिन सिर्फ ख्वाहिश करते हैं, तो ये भी चीज़ हमारे लिए बेकार है। जब तक हम एफर्ट नहीं करेंगे ख्वाहिश के साथ साथ तो हमारी जो सक्सेस है वो हमें अचीव नहीं होगी। Will power is a fundamental element. वो कह रहे हैं will power जो है बेसिकली ये आपके एमसीक्यूज के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या चीज़ जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फंडामेंटल एलिमेंट है, वो है will power. किसी भी इंसान के अंदर अगर अपनी will power उसकी स्ट्रांग होगी तो वो कुछ भी अचीव करने में कामयाब हो जाएगा। और अगर किसी इंसान के अंदर will power ही नहीं है, चाहे बीमारी से लड़ने की ही बात क्यों ना हो कि अगर कोई शख्स बीमार हो गया है और उसे लग रहा है कि बस मैं तो अब जो है कुछ नहीं हो सकता मेरा, तो वो उसकी जो will power की वजह से उसका जो इलाज करना भी है वो मुश्किल हो जाएगा। और अगर कोई शख्स है जो बीमार हो गया है और उसके अंदर will power है तो वो जल्दी रिकवर कर जाएगा। तो हमने अपनी will power को भी अच्छे से हाई रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, and provide a strong base for achieving success. और यही जो चीज़ है will power वाली बात जो की गई है वो यही बात है कि हमारे जो गोल्स हैं उनको अचीव करने में भी जो है वो आसानी करती है हमारी will power. तो I hope कि आपको ये पॉइंट्स भी क्लियर हो गए होंगे, समझ आए होंगे। मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन भी किया है और डिस्क्राइब भी किया है। आगे इसका सेंट्रल आइडिया पढ़ते हैं। जैसा कि सेंट्रल आइडिया है इसका, this poem has been written by anonymous poet. तो भाई इस, इस पोएम के जो पोएट का नाम है वो हमें नहीं पता। एनोनिमस का मतलब होता है नामालूम। हमें इस पोएम के पोएट का नाम नहीं पता, इसलिए हमने अगर एमसीक्यूज में भी आएगा तो हमने किसी पे भी टिक नहीं करना, बल्कि एनोनिमस अगर ऑप्शन दिया हुआ होगा तो हमने उस पर टिक करना है, क्योंकि हमें इस पोएम के पोएट का नाम जो है वो नहीं बताया गया। आगे चलते हैं, इन this poem ही या शी, अब दोनों ही ऑप्शन दिए गए हैं। क्यों दिए गए हैं? क्योंकि हमें नहीं पता इस पोएम के शायर हैं या शायरा हैं, यानी कि मेल हैं या फीमेल हैं, तो इसलिए हमने दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे लिखे हुए हैं कि ही और शी जो भी था उसने जो पोएम लिखी है उसका सेंट्रल आइडिया पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं हम, तो इसलिए हमने लिखा है this poem he and she tell us that if a person is deeply depressed. वो क्या कहते हैं कि अगर कोई पर्सन है और वो डीपली डिप्रेस्ड है अपने आप से, अपने जो, जो भी गोल्स हैं वो डीमोटिवेटेड है, and doubtful in his effort, और उसे शक है कि हाँ यार मैंने पूरी मेहनत नहीं करी, पूरी जान नहीं लगाई, अपनी जो सारी स्टडीज़ हैं उनको सही से टाइम नहीं दिया, पूरी एफर्ट नहीं की, achievement would be difficult for him. तो उसके लिए क्या हो जाएगा, उसके लिए जो अचीवमेंट है वो मुश्किल हो जाएगी, उसको जो अपने गोल्स को अचीव करने की जो उसकी ख्वाहिश है वो उसके लिए मुश्किल होती जाएगी। ही मस्ट बी श्योर, उसको क्या होना चाहिए, उसको अपनी इतनी मेहनत करनी चाहिए कि वो श्योर हो कि मैंने, हाँ मैंने पूरी मेहनत की है, मैंने दिल लगा के पढ़ा है, हर चीज़ को अच्छे से समझा है, and confident about the positive achievement. और उसको क्या होना चाहिए, उसको उसको अपने ऊपर इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस होना चाहिए, पॉजिटिव कॉन्फिडेंस होना चाहिए। ये नहीं कि हाँ मैंने कुछ किया नहीं है लेकिन हाँ मैं बहुत ज़्यादा पढ़ने वाला बच्चा हूँ और इस तरह से आपने नहीं बोलना, बल्कि क्या करना है, दिल लगा के अच्छे से पढ़ाई करनी है ताकि आपको जो है वो अपनी सक्सेस अचीव हो। And success then he will achieve his goal. यही बात की गई है आखिरी पॉइंट में भी कि जब तक हमारी विल पावर नहीं होगी, जब तक हम अपने श्योर नहीं होंगे, कॉन्फिडेंट नहीं होंगे अपनी चीज़ के अंदर और पूरी एफर्ट नहीं लगाएंगे, तो जब तक हम अपना जो गोल है वो अचीव नहीं कर सकते। तो ये थी आज की वीडियो और ये थी आज की वीडियो की explanation. आज की पोएम हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो भी पॉइंट्स यहाँ पे थे वो मैंने आपको यहाँ पे शेयर किए हैं इस वीडियो में। I hope कि ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। So please like my video, share my videos and subscribe my channel. Thank you.